Welcome to biology all around. आज हम क्लास ट्वेल्थ बायोलॉजी का chapter number twelve biotechnology and its application में RNA interference की बात करेंगे। RNA interference एक बाई चांस डिस्कवर्ड फिनोमिना था। एक मॉलिक्यूलर जेनेटिसिस्ट रिचर्ड योंगसन और उनके कलीग्स ने 1990 में एक पिटूनिया फ्लावर के ऊपर काम किया था। ये पिटूनिया फ्लावर आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हो। वो चाह रहे थे कि जो पिटूनिया का फ्लावर है उसका कलर डार्क हो जाए ताकि जो है उसका ऑर्नामेंटल वैल्यू बढ़ जाए। सो what they did, उन्होंने एक्स्ट्रा मैसेंजर RNA ऐड किया उस पिटूनिया फ्लावर के अंदर, जिसमें वो पिगमेंट ज्यादा बन सके, क्योंकि जो मैसेंजर RNA पिगमेंट वाला डाला था। एज एक्सपेक्टेड तो रिजल्ट उनको नहीं मिला, पर उनको मिला क्या कि जो पिटूनिया फ्लावर्स जो डेवलप हुए बाद में, उनमें वाइट कलर अपीयर हो गया। कुछ रीजन्स वाइट थे, कुछ पिंक थे, और कुछ ऐसे पिटूनिया फ्लावर्स भी मिले जिसमें बिल्कुल भी कलर था ही नहीं, सारा का सारा जो पिगमेंट वाला प्रोटीन था वो डिग्रेड हो गया था। तो इसका रिजल्ट तो उन्हें समझ में नहीं आया कि ऐसा हुआ क्यों। बाद में जब इसकी स्टडीज की गई, इस इसका रीजन ढूँढने की कोशिश की गई, तो ये पाया गया कि जो मैसेंजर RNA था वो डिग्रेड हो गया था क्योंकि डबल स्ट्रैंडेड RNA फॉर्म हो गया था उसके अंदर। उस डबल स्ट्रैंडेड RNA बनने के कारण जो एक्सप्रेशन था, मींस जो कलर आना चाहिए था, वो बिल्कुल साइलेंस हो गया था, मींस कंप्लीटली साइलेंस, इसलिए कलर अपीयर ही नहीं हुआ। फिर इस फिनोमिना को नाम दिया गया RNA interference. RNA interference एक नेचुरल डिफेंस मैकेनिज्म है, सभी यूकैरियोटिक सेल्स में प्रेजेंट होता है और ये एक नेचुरल वायरस किलर मशीनरी की तरह काम करता है। RNA interference को हमने बहुत सारे प्लांट पेस्ट को कंट्रोल करने में भी इस फिनोमिना को यूज किया है। बहुत सारे प्लांट साइंटिस्ट ने इसके ऊपर काम किया और उन्होंने RNA interference की सहायता से कुछ ऐसे नेमेटोड्स को कंट्रोल करने में सफलता हासिल की जो नेमेटोड्स अदरवाइज बिल्कुल भी अनमैनेजेबल थे, उनको कंट्रोल नहीं किया जा सकता था। ये नेमेटोड्स रूट गॉल्स कॉज करते हैं जब भी वो किसी प्लांट को इन्फेक्ट करते हैं। सो, इस पिक्चर में आप देख रहे हो this is the normal root, but जब nematode इन्फेक्ट करता है प्लांट्स के अंदर तो वो इस तरह के ट्यूमरस ग्रोथ कॉज कर देता है रूट्स में, जिसके कारण प्लांट्स की जो एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी है वो रिड्यूस हो जाती है एंड उनकी प्रोडक्टिविटी डिक्रीज कर जाती है। Meloidogyne incognita ऐसा ही एक प्लांट पैरासाइट है। ये एक रूट नॉट डिजीज करता है, मींस रूट में गॉल्स कॉज करता है, और ये एक आ, मिट्टी में रहने वाला soil dwelling free living nematode है, ठीक है। और ये मोस्टली हॉट क्लाइमेटिक रीजन्स में पाया जाता है। ये nematode इन्फेक्ट कैसे करता है रूट्स को? देख, जब एग्स से लार्वा निकलते हैं तो वो मोल्टिंग करते हैं, और जो सेकंड स्टेज का मोल्टेड लार्वा, जिसको हम जुवेनाइल, सेकंड स्टेज जुवेनाइल कहते हैं, वो रूट्स के अंदर एंटर कर जाता है। जस्ट ये जैसे ये रूट टिप है, रूट टिप के थोड़ा सा पीछे। अब ये नेमेटोड्स कुछ सेल्स को फीड करते हैं और साथ-साथ ही उनमें रूट्स में चेंजेस आने लगते हैं, जिसके कारण रूट्स का जो सेल्स हैं वो एनलार्ज हो जाते हैं और जिसके कारण एक गॉल फॉर्म हो जाता है। मींस जो ट्यूमर लाइक ग्रोथ हमें नजर आती है वो फॉर्म हो जाती है। ट्यूमर नहीं है, सेल का साइज इंक्रीज कर गया है यहाँ पर। Nematode भी अपना मोल्टिंग के कारण चेंज करता है शेप। अब इनमें से एक फीमेल है और एक मेल है। तो जो मेल्स हैं वो जब एडल्ट स्टेज पर पहुँचते हैं तो वो फिर से अपना जो शेप है वो चेंज कर लेते हैं and they leave the root. Similarly females भी अपना मोल्टिंग करते करते अपना शेप चेंज करती हैं, पर वो रूट्स को लीव नहीं करती, instead they lay eggs in the soil. ये एग्स फिर अपना फिर से वही लाइफ साइकिल शुरू करते हैं। This nematode Meloidogyne incognita, ये गॉल फॉर्मेशन के कारण 5% ग्लोबल लॉस प्लांट की प्रोडक्टिविटी में करते हैं। ऐसा नहीं है कि वो एक आधे या दो प्लांट्स को ही इन्फेक्ट करते हैं, बहुत सारे वैरायटी ऑफ प्लांट्स को ये नेमेटोड्स इन्फेक्ट करते हैं। कुछ एक एग्जांपल्स जो आपके नोन हैं, बीन्स हैं, कैबेज है, कैरेट है, अनियंस हैं, Then egg plant जिसको हम ब्रिंजल बोलते हैं, क्यूकम्बर है, corn, pumpkin, radish, melons, watermelons, ऐसे बहुत सारे प्लांट्स हैं, टमाटोज जिनको ये इन्फेक्ट करते हैं। रूट नॉट डिजीज को बायोटेक्नोलॉजी की हेल्प से कंट्रोल करने की कोशिश की गई। एक bacteria जो कि फ्री लिविंग है, सॉइल में रहता है, Agrobacterium ट्यूमिफेशियंस, ये naturally crown gall disease cause करता है प्लांट्स में। और इस Agrobacterium ट्यूमिफेशियंस को यूज करते हुए हमने RNA interference की स्ट्रैटेजी अपनाई और बहुत सारे प्लांट्स में nematode की इन्फेक्शन को रोका। इस bacteria के अंदर, ये bacteria का कल्चर आपको इस पिक्चर में दिखाया हुआ है, इस bacteria के अंदर एक टीआई plasmid प्रेजेंट होता है। इस टीआई plasmid को एज ए वेक्टर यूज किया गया, जिससे nematode स्पेसिफिक जीन्स, ऐसे जीन्स जो nematode की मेटाबॉलिज्म के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, उन जीन्स को tobacco प्लांट के अंदर, उसको होस्ट माना गया जिसको ये nematode इन्फेक्ट करता है, उसके अंदर इंसर्ट कर दिया गया। कौन से जीन्स इंसर्ट किए? Nematode के जीन्स tobacco प्लांट के अंदर इंसर्ट कर दिए गए और वो वाले जीन्स थे जो जो nematode की मेटाबॉलिज्म के लिए एसेंशियली रिक्वायर्ड थे। जो nematode जीन्स थे वो इस तरह से इंट्रोड्यूस किए गए कि उस प्लांट के अंदर वो एक्सप्रेस कर पाए और उनकी जो है दो कॉपीज बने, जब उसका मैसेंजर आरएनए बने तो वो एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री हो और वो डबल स्ट्रैंडेड मैसेंजर आरएनए बन जाए। अब प्लांट सेल के अंदर जब मैसेंजर आरएनए बना वो न्यूक्लियस के बाहर आ गया। अब जब वो साइटोप्लाज्म में पहुंचा तो साइटोप्लाज्म के अंदर एक आरएनएज टाइप थ्री एंजाइम है जिसका नाम है डाइसर। ये अपना एक्शन में आ जाता है और अब क्या करता है ये ये डबल स्ट्रैंडेड आरएनए को छोटे छोटे आरएनए के टुकड़ों में, जो कि 20 टू 25 न्यूक्लियोटाइड लॉन्ग फ्रेगमेंट्स हैं, उनमें उनको ब्रेकअप कर देता है। ये जो छोटे छोटे टुकड़े हैं इनको हम स्मॉल इंटरफेरिंग आरएनए या एसआईआरएनएस कहते हैं।
अब जब nematode इस प्लांट के सेल को खाएगा, मींस ऐसे प्लांट को जब nematode इन्फेक्ट करेगा, तो ये डबल स्ट्रैंडेड आरएनए भी उसके अंदर चला जाएगा और जब nematode के अंदर जाके उसकी प्रोसेसिंग होगी तो nematode में ये आरएनए साइलेंसिंग को इनिशिएट कर देता है। अब nematode का ये पिक्चर हमने बड़ा कर दिया है, तो अब ये देखना क्या होता है। जो nematode के अंदर अब एक प्रोटीन का कॉम्प्लेक्स है जिसको हम कहते हैं RNA induced silencing complex, RNA induced silencing complex या फिर रिस्क, ये इनिशिएट हो जाता है। ये इस मैसेंजर आरएनए के ऊपर जब जाता है तो पहले क्या होता है, इसका जो सेंस आरएनए है वो डिग्रेड हो जाता है और फिर उसके बाद ये वाला जो पूरा का पूरा कॉम्प्लेक्स है इस एंटीसेंस मैसेंजर आरएनए को लेके nematode के जो मैसेंजर आरएनए है उसके ऊपर जाके अटैच हो जाता है, क्योंकि वो एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री है। तो जहाँ पर भी कॉम्प्लीमेंटैरिटी फाउंड होगी वहाँ पर जाके ये पूरा का पूरा कॉम्प्लेक्स अटैच हो जाएगा और जब अटैच होगा तो क्या करेगा कि उस मैसेंजर आरएनए को ये ब्रेक डाउन कर देगा, उसको तोड़ देगा। तो और जिसके कारण ये जो नॉर्मल एसेंशियल किसी मेटाबॉलिक एक्टिविटी के कारण ये मैसेंजर आरएनए बना हुआ होगा वो प्रोटीन नहीं बना पाएगा, ठीक है, एंड nematode जिसके कारण किल हो जाएगा। सो this is how जो RNA interference को uh, जो है nematode की इन्फेक्शन रोकने के लिए यूज किया गया। I hope ये टॉपिक आपको समझ आया। Thank you.